काल के बाद भौरे से निकाला अपने पिता के पास में आया पिता जी को नमस्कार किया और राजा सुलेभान ने कहा कि मेटे आप जाइए और आपकी धर्म की माँ है जो नूना दे उनके और दर्शन करके आईए सजनों लड़का पूर्ण मल पिता के हुकम से राणी नूना दे के रंग महलों में चले जाते है और जब नूना दे ने लड़के पूर्ण मल के दर्शन किये पूर्ण मल के रूप में इतना तेज धा के नूना दे चकर खाके पड़ जाती है फिर जब होच आया तो लड़के पूर्णमल से कहती है कि पूर्णमल आप और हम हम उमर हैं और मैं आपकी माता नहीं है आप मेरे से दो बात करो और चोपड सार खेल लेगे तो सजनो संसकारी था लड़का पूर्णमल कहता है कि मा में और मोसी में कोई फरक नहीं होता मोसी भी जननी है और मा भी जननी है नूनादे की बात नहीं वानी पूर्णमल ले तो वहाँ से पिंड चोटा के भाग जाता है पूर्णमल के जाने के बात राणी नूनादे अरंग महलों में आशन पाटी लेके पड़ जाती है जब राजा उत्यान पात महलों में आते है हाल तमाम देख्या तो राजा पूछती के राणी शाहिबा क्या बात है तो राणी पूर्णमल पे इलजाम लगाती है और इस रागनी के माज हमसे क्या कहती है नई रागनी और नया ही रंग होगा इस साज के लिए और इन कानों के लिए वैसे तो गाना बहुत पराणा है द्यान करना आप ये गाना कुन सा है लास्ट में बताया जाएगा क्या कहती है राणी लूना में कैसे हो मने पड़ी राहन देने मैं करूंगी जाने की धेन हो मन पड़ी राहन देन मैं करूंगी जाने की धेरी मन पड़ी राहन देन क्यरे पूरन मलबद माजन देन इजत धोती मेरी मन पड़ी राहन देन मैं करूंगी जान देन मैं करूंगी जान देन इजत धोती मेरी मन पड़ी राहन देन मैं करूंगी जाने की धेरी मन पड़ी राहन देन मन पड़ी राहन देन मैं करूंगी जाना मस देन अध्यक पड़ी राहन देन मैं करूंगी जान देन मैं करूंगी राहन देन आवा देन बोला बैरी मेरे संग मुला काति कर ले थोड़ दिन की जिंदगानी से पल दो पल का साथ कर ले कहन लगया मेरे हाथ कर ले कहन लगया मेरे हाथ कर ले भुसन चबल दिन तेरी मनी रहन देतें माद कर ले मनी रहन देतें पूर मलमदे माद मेरे आलोट के आजा मेरे भी तुझे मेरे भी बुलाते हैं मेरे भी तुझे मेरे भी बुलाते हैं मेरे भी तुझे मेरे भी तुझे मेरे भी बुलाते हैं एक सजन में पचास रुपे से मानम संबान किया बार बार धनेवाज दूसरी करी के अंदर कहा क्या सवरगिया रगहीर सिंग रायक शाब उनके नाम से देखाँ आपने देखे नहीं है सुड़े नहीं है जा इतना प्रेमी है तो कुछ ना कुछ चीज इसी वो इसलिए उनके नाम से भाई ने 101 रुपे से पार्विगा मान संबान किया भावनात मत हम कदर करते हैं नमस्कार करते हैं उस आत्मा को जिनोंने इस प्रिधवी के आकर के अपने समाजिक विभार से अपनी इज़त भलाई क्या कहा दूसरी कली के अंदर कैसे मासं बेता इश्ट कमावे दीनी मान कड़े रह ग्या मासं बेता इश्ट कमावे दीनी मान कड़े रह ग्या दगपरणों मैं कसर नहीं ओ आत्र मान कड़े रह ग्या वो बगवान कड़े रह ग्या वो बगवान कड़े रह ग्या ओ निगा पाप की केरी पलपणि रह ग्या ओ लॅलए पलपणि रह ग्या पूल बड़े रह ग्या ओ दे आद। तुम अगर साथ देने का वादा करो मैं योही बस देने के सुनाता रहू तुम अगर साथ देने का वादा करो मैं योही बस देने के सुनाता रहू दुनिया मैं बतनामी होगी ऐसा खोड़ा काम कर गया ना मरने मैं ना जीने मैं ऐसा वो इंधिदाम कर गया सरयाब बतनाम कर गया मैं बतनाम कर गया विदाम कर गया मैं रूवियां की मोराओ मन्यबद कर गया किया था पकाम कर पार्द खोड़ा धनेवाद बलोग परमुख विनोध मलिक सहब 201 रुपे से पार्टी का मान शंबान करते हैं बार बार धनेवाद है धनेवाद उस कवी की कलम है ये आज दुनिया में नहीं है और सिश्य किसके रहे हैं उनके सिश्य रहे हैं राम कुमार जी गोर्श्वामी गाउप वाबडा के उनकी ये लेखनी है और तरद पंजाब से हैं वो बात में बताएंगे क्या कहा चोती बात में रुछे गुरु बलवत सिंग गुरु महारे ने पात्रिया चे पेरा कैत मरूंगी जहे रेखा के ना हो दुगुआ जेरा रामकुमार देख मेरा चेरा रामकुमार देख मेरा चेरा विख मेरे ने बात मेंपकुमार चेरा अर्स दातारा दस मेरे दिल बरावे तू खि綁नल अरइस दातारा दस मेरे दिल बरावे लिखेल नतंवान ही जबहतन साथ हाथ्यारी कमारा दस campus दील बरावे बहुत अच्छे माशा जी बाई एक बर जोड़ दार तालिया स्वाकत करें मुनिगर का बहुत बहुत बाई हमारे पुराना पलोग परमूग पिनोद मलिग जी वे कहीं बाहर है यहां प्रोग्राम मन नहीं आ सके उन्होंने रागनी कमेटी को 11,000 रुपे दिये हैं हम परमुग साब का बार बार धन्या बात करते हैं एक बार परमुग साब के लिए जोड़ दार तालिया सभी